1992 में जब राम मंदिर आंदोलन अपने चरम पर था और बाबरी मस्जिद का demolition हुआ तो एक नारा बार बार लगाया जा रहा था, अयोध्या तो बस झांकी है, काशी मथुरा बाकी है। अब उसके ठीक 20 साल बाद इस नारे में बात की गई काशी इन दिनों काफी चर्चा में है। काशी विश्वनाथ Gyanvapi Mosque विवाद इस समय बनारस की लोकल कोर्ट और supreme court में सुना जा रहा है और इसकी वजह से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की संसदीय क्षेत्र बनारस में कई दिनों में काफी हलचल है। क्या है पूरा मामला, मैं आपको बताऊंगी KYC के इस एपिसोड में। अब सबसे पहले इस पूरे मामले को और भारत में धार्मिक स्थलों से जुड़े किसी भी मामले को समझने के लिए हम पहले एक कानून को हमें समझना पड़ेगा। इस कानून का नाम है प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट 1991। ये लागू हुआ 18 सितंबर 1991 से, बाबरी मस्जिद के demolition से महज एक साल पहले। और इसमें ये कहा गया है कि जो भी धार्मिक पूजा की जगहें हैं उनका जो स्टेटस था 15 अगस्त 1947 में उसे नहीं बदला जा सकता, यानी कि उसे किसी और धर्म की पूजा की जगह में नहीं बदल सकते। ये सेक्शन 4 सब क्लॉज 2 में लिखा है। इसमें यह भी कहा गया है कि ऐसी कोई कानूनी कार्यवाही इस लॉ के लागू होने के बाद समाप्त हो जाएगी और नई कार्यवाही शुरू नहीं की जाएगी। अगर कोई ऐसा करने की कोशिश करता है तो उसे 1 से 3 साल तक की जेल और जुर्माना भी हो सकता है। सिर्फ बाबरी मस्जिद के केस को छूट दी गई थी इस कानून के द्वारा, ये कह के कि ये कानून उस पर लागू नहीं होगा। और इस कानून पर supreme court की बाबरी मस्जिद की जजमेंट में डिटेल में बात हुई थी। कोर्ट ने ये कहा था कि ये कानून एक धर्मनिरपेक्ष राज्य, सेक्युलर स्टेट के दायित्वों से जुड़ा है, तो सभी धर्मों की समानता की बात हुई, सेक्युलरिज्म की बात हुई। और कोर्ट ने कहा कि चूंकि ये दोनों ही कॉन्स्टिट्यूशन के बेसिक फीचर हैं, इसलिए इस बेसिक फीचर को अपहोल्ड करने के लिए इस कानून को पास किया गया है। कोर्ट ने थोड़ा भावुक होकर अतीत की भी बात की और कहा कि हमारे देश में आज़ादी अतीत के घावों को भरने का एक महत्वपूर्ण क्षण था। ऐतिहासिक गलतियों का समाधान कानून को अपने हाथ में लेकर नहीं किया जा सकता और इसलिए सार्वजनिक पूजा स्थलों के चरित्र को संरक्षित करने में संसद ने यह कानून बनाया। कोर्ट ने यह भी कहा कि जो मुगलों ने ज्यादती की है हिंदू मंदिरों के विरुद्ध, उनके क्लेम्स को अब कोर्ट नहीं देख सकते। supreme court की ये बातें महत्वपूर्ण हैं क्योंकि कोर्ट ने इस कानून को कॉन्स्टिट्यूशन के बेसिक स्ट्रक्चर से जोड़ा और कोर्ट ने कहा, कोर्ट ने पहले ऐसा कहा हुआ है कि कॉन्स्टिट्यूशन के बेसिक स्ट्रक्चर को बिल्कुल बदला नहीं जा सकता। कोर्ट ने ये बातें साफ साफ कह दी थी। तो मतलब कोर्ट के मुताबिक अगर मैं बताऊं तो इस कानून का बेसिक बेसिस था कि छोड़ो कल की बातें, कल की बात पुरानी, नए दौर में लिखेंगे मिलकर नई कहानी। लेकिन इसके बावजूद अब ये Gyanvapi Mosque विवाद कोर्ट्स तक पहुंच गया है। अब ये विवाद, ये पूरा मामला कई सालों से चला आ रहा है, काफी लंबी टाइमलाइन है इसकी। ये मामला सबसे पहले कोर्ट पहुंचा था 1991 में, जब कुछ श्रद्धालुओं ने स्वयंभू ज्योतिर्लिंग भगवान विश्वेश्वर के नाम पर एक केस फाइल किया था, ये कहते हुए कि Gyanvapi मस्जिद को औरंगजेब के आदेश पर एक मंदिर तोड़कर बनाया गया था। अब उन्होंने ये मांग की कि इस मंदिर को उस जगह वापस बनाया जाए। उस समय जब ये केस पेंडिंग था तब ज्ञानवापी मस्जिद की मैनेजमेंट कमेटी अंजुम इंतजामिया मस्जिद ने कोर्ट में एक एप्लीकेशन दर्ज की, ये कहते हुए कि ये कोर्ट, ये केस कोर्ट नहीं सुन सकता क्योंकि ऐसा करना प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट के विरुद्ध होगा। इशू जो है पूरा इलाहाबाद हाई कोर्ट पहुंचा, जिसने अगस्त 1998 में इस केस को स्टे कर दिया और ये पूरा मामला 22 सालों तक लंबित रहा। लेकिन नवंबर 2019 में supreme court की तरफ से बाबरी मस्जिद की जजमेंट आई और इसके एक महीने बाद ही एक फ्रेश केस फाइल हुआ। दूसरा केस बनारस की कोर्ट में एक एडवोकेट विजय शंकर रस्तोगी द्वारा, जो कि बाबरी के केस में भी लॉयर थे, उन्होंने ज्ञानवापी मस्जिद की एएसआई सर्वे की मांग की। अब आपको बता दूं कि इलाहाबाद हाईकोर्ट के 1998 के स्टे के बावजूद वाराणसी के इस कोर्ट ने इस मामले में वापस सुनवाई चालू कर दी। इस केस में सिविल जज सीनियर डिवीजन आशुतोष तिवारी ने पिछले साल अप्रैल में आगे बढ़कर मस्जिद की एएसआई सर्वे का भी ऑर्डर दे दिया और कहा कि इस सर्वेक्षण का खर्च सरकार उठाएगी। कोर्ट ने कहा कि इसके लिए 5 लोगों की कमेटी बिठाई जाएगी, जिसमें माइनॉरिटी समुदाय मुसलमान भी होंगे, जो 2 लोग शामिल होंगे इसमें। अपने ऑर्डर में उन्होंने कहा कि सर्वेक्षण का मुख्य उद्देश्य ये पता लगाना होगा कि क्या विवादित स्थल जो है, मस्जिद जो है, आ, उस समय जहां पे खड़ा है वहां दूसरा धार्मिक स्थल पहले था। इन ऑर्डरों के खिलाफ एक बार फिर मस्जिद की मैनेजमेंट कमेटी और UP Sunni Waqf board Allahabad high court गए और हाई कोर्ट ने इस Varanasi court की ऑर्डर की कड़ी निंदा की और पिछले साल सितंबर में इस पर स्टे लगा दिया। फिर 29 मार्च को इलाहाबाद हाई कोर्ट में जितने भी ज्ञानवापी से जुड़े आ, केसेस थे 2019 के, अभी के, उन सबको साथ में सुना गया। कोर्ट ऑर्डरों के मुताबिक इस स्टे को कोर्ट कई हियरिंग में आगे बढ़ाती रही। अब इसी दौरान Varanasi court में एक बार ये पूरा मैटर फिर पुनर्जीवित हो गया, जब पिछले साल 18 अगस्त को 5 महिलाओं ने काशी विश्वनाथ मंदिर के बगल में बनी Gyanvapi Mosque के परिसर में स्थित श्रृंगार गौरी मंदिर में पूजा करने की इजाजत देने के लिए वाराणसी कोर्ट में गुहार लगाई और उसी दिन वाराणसी के कोर्ट ने एक एडवोकेट कमिश्नर को नियुक्त करने का ऑर्डर दिया। एक ही दिन में ये ऑर्डर आ गया। इसके एक दिन बाद कोर्ट ने इस कमिश्नर को उस मस्जिद परिसर की वीडियोग्राफी करने का भी निर्देश दिया और उन्हें पुलिस सहायता दी जाए ऐसा निर्देश भी दिया। इस साल 8 अप्रैल को पिटिशनरों की एक एप्लीकेशन पर एडवोकेट अजय कुमार मिश्रा को एडवोकेट कमिश्नर नियुक्त किया गया। इन सभी ऑर्डर्स को एक बार फिर इलाहाबाद हाई कोर्ट के सामने चैलेंज किया गया, लेकिन 21 अप्रैल को हाई कोर्ट ने इन चुनौतियों को खारिज कर दिया। कोर्ट को यह भी बताया गया कि दूसरे जजों के सामने ज्ञानवापी से जुड़े पहले के 2 मैटर पेंडिंग हैं, लेकिन कोर्ट का ये मानना था कि वो मैटर अलग हैं।
अब इसके साथ 6 मई को मस्जिद का सर्वे शुरू हुआ, लेकिन शुरू होते ही इसके खिलाफ कई विरोध प्रदर्शन हुए। मस्जिद की मैनेजमेंट कमेटी अब एक बार फिर Varanasi court गई और इसने ये मांग की कि एडवोकेट अजय मिश्रा को पद से हटाया जाए, क्योंकि उन्होंने कथित तौर पर मस्जिद के भीतर बैरिकेटेड क्षेत्रों के ताले तोड़ने की मांग की थी। इसके साथ साथ कमेटी ने यह भी कहा कि मिश्रा ने विवादित स्थल की पहचान किए बिना सर्वेक्षण किया। इस डिमांड को भी खारिज कर दिया गया और कोर्ट ने मस्जिद के अंदर वीडियोग्राफी करने की भी इजाजत दे दी। कोर्ट ने मिश्रा को 17 मई तक सर्वे पूरा करने और रिपोर्ट देने को कहा और दो और एडवोकेट कमिश्नर अपॉइंट किए मिश्रा की हेल्प करने के लिए। जज ने उस समय कहा कि ये पूरा इंस्पेक्शन रोज सुबह 8 से दोपहर 12 बजे तक चलेगा। कोर्ट ने यह भी कहा कि ये सर्वे श्रृंगार गौरी के सटीक स्थान को स्पष्ट करेगा। यहाँ तक कि कोर्ट ने अधिकारियों को परिसर के अंदर वीडियोग्राफी की प्रक्रिया में बाधा डालने वाले लोगों के खिलाफ एफआईआर दर्ज करने का का भी निर्देश दे दिया। अब इसी बीच 13 मई को मामला supreme court पहुंचा, जब मस्जिद की मैनेजमेंट कमेटी ने इस सर्वे पर स्टे लगाने की मांग की और एक बार फिर प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट का हवाला दिया। अब जहां supreme court में ये पिटिशन आने वाली थी 16 मई को, उससे पहले 16 मई को Varanasi court ने Gyanvapi Mosque के उस इलाके को सील करने का भी आदेश दिया जहां कथित तौर पर शिवलिंग की खोज की गई थी। 17 मई को फाइनली ये मामला supreme court और वाराणसी के कोर्ट दोनों जगह सुना जा रहा था। supreme court ने शिवलिंग वाले क्षेत्र को सील करने के आदेश को स्टे करने से इनकार कर दिया, लेकिन कोर्ट ने ये ज़रूर आगाह किया कि ऐसा करते हुए मुसलमानों को साइट पर नमाज अदा करने में कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए, उन्हें रोकना नहीं चाहिए। उसी दिन Varanasi court ने मिश्रा को हटाने का ऑर्डर दिया। उनके सहयोगी पर सर्वे की जानकारी मीडिया में लीक करने के आरोप लग रहे थे। उनकी जगह कोर्ट कमिश्नर विशाल सिंह के निर्देश में सर्वे पूरा करने का निर्देश दिया गया, जिसमें अजय प्रताप सिंह को उनकी मदद मदद करने का आदेश दिया गया। गुरुवार उन्नीस उन्नीस मई को कोर्ट में रिपोर्ट जमा कर दी गई है। और अब इस मामले की सुनवाई supreme court में भी होगी, वाराणसी के कोर्ट में भी होगी और इलाहाबाद हाईकोर्ट में स्टे है, लेकिन वहां भी हो सकती है। लेकिन देखने वाली बात यह होगी कि supreme court places of worship worship act पर किस तरह की टिप्पणी करता है, क्योंकि बाबरी मस्जिद केस में जैसे कि मैंने आपको बताया कोर्ट ने बहुत सारी महत्वपूर्ण बातें की थी जो इस केस में भी लागू होंगी। आपको ये भी बता दूं कि supreme court की बेंच जो इस मामले को सुन रही है उसमें जस्टिस चंद्रचूड़ भी शामिल हैं, जो बाबरी की कई पांच जजों की बेंच का भी हिस्सा थे। तो एक बार आ, से ये पूरा मामला इस कानून और आगे ऐसे केसेस हमने पिछले कुछ दिनों में देखा है किस तरह से ताजमहल से लेके कुतुब मीनार तक मामले कोर्ट पहुंचे हैं, तो ऐसे केसेस को कोर्ट किस तरह से हैंडल करेगी उस पर खास तौर से प्रभाव डालेगा। ThePrint के लिए मैं अपूर्वा मंधानी। ऐसे और वीडियोस देखने के लिए हमारे YouTube channel को ज़रूर सब्सक्राइब करें और हमें ट्विटर, इंस्टाग्राम और फेसबुक पर फॉलो करें।